चाहते हैं कि वाटसैप में नीले चेक्मार्क्स का क्या मतलब है और आप इनको कैसे चुपा सकते हैं? तो फिर ये विडियो देखते रहिए! नमस्ते! मिरा नाम एकता है! हाल ही में वाटसैप में एक नया फीचर आया है, नीले या ब्लु चेक्मार्क्स! इसका मतलब है कि आपका भेजा हुआ मेसेज पढ़ लिया गया है पर ये फीचर पहले भी था ना? नहीं, ये एक नया फीचर है पहले ये ग्रे रंग के टिकमाक साते थे जिसका मतलब था मेसेज डिलिवर हो गया है पहुँच गया है आईए इसे ठीक से समझ लेते हैं जब आप मेसेज भेजते हैं तो एक ग्रे टिकमाक आता है जिसका मतलब है मेसेज जला गया जब वो मेसेज बहुँच जाता है तो आपको दो ग्रे रंग के टिकमाक्स दिखते हैं और जब वो मेसेज पढ़ लिया जाता है तो दो नीले रंग के tick marks दिखते हैं आईए इसे देख लेते हैं चलिए यहाँ पर WhatsApp में किसी को message भेज देती हूँ यहाँ click किया और अब कुछ type कर लेते हैं Hi, how are you और यह message चला गया अब यह गया है और उसके बाद यह deliver भी हो गया है इसलिए यहाँ पर आपको दो ग्रे रंग के tick marks दिख रहे हैं कभी-कभी देखिए ऐसा होता है कि आपने जिसको भेजा है message उनका phone off है या वो network area से बाहर है या वो plane में है तो ऐसी स्थिती में यह सिरफ एक tick होगा, दो tick नहीं होंगे इसका मतलब आपने भेज तो दिया लेकिन यह message मिला नहीं जैसे ही यह message पढ़ा जाएगा यह जो grey tick marks है यह नीले हो जाएगे चलिए मैं अपने दूसरे phone पर message खोल कर उसे पढ़ लेती हूँ और आप देखिएगा कि इसका रंग बदल जाता है यह देखिए यह जो grey ticks थे यह अब नीले रंग के हो गए अगर आप group को message भेजते हैं तो भी tick marks का वही मतलब है एक grey tick का मतलब है message चला गया दो grey tick marks का मतलब है group में deliver हो गया और जब दो नीले tick marks आ जाएंगे इसका मतलब है कि वो message उस group के सभी सदस्यों ने या members ने पढ़ लिया है पर कभी कभी ऐसा भी होता है कि आप नहीं चाहते कि जिसने आपको message भेजा है उसे पता चले कि आपने वो message खोल कर उसे पढ़ लिया है तो ऐसी इस्तिती में क्या करें आईए सीख लेते हैं कि whatsapp में नीले tick marks को कैसे चुपाते हैं ताकि लोगों को ना पता चले कि आपने उनका message पढ़ लिया है यह देखे पहले तो आपको यह conversation या यह chat बंद करनी होगी अगर आपकी chat खुली होगी तो अपने आप से उनको पता चल जाएगा कि आपने यह message पढ़ लिया है तो पहले हम इस chat से बाहर आ जाते हैं अब हम whatsapp से बाहर आ गए अब मैं अपने दूसरे phone से यहाँ पर कुछ message टाइप करके भेजती हूँ यह देखे यहाँ पर दो messages मेरे दूसरे phone से मैंने यहाँ पर भेजे हैं और फिलहाल आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक हरे रंग की arrow सी बनी है और यह दो अक्षर जो है यह एक हरे रंग के square में है तो फिलहाल यह messages पढ़े नहीं गए लेकिन अब हम क्या करेंगे आईए देखते हैं हम वापस main screen पर जाते हैं और अपनी phone की settings में जाते हैं यहाँ नीचे click किया और settings पर गए और यहाँ पर settings में आपको more settings पर click करना है और more settings के बाद आप flight mode select कर लीजिए यह देखिए बोल रहा है flight mode will be enabled तो ok के बटन पर click कर दीजिए और यह flight mode activate हो गया है और अब आपके phone में कोई भी internet connection उपलग नहीं है अब हम वापस whatsapp में जाते हैं यहाँ देखिए whatsapp खोला और इस chat को खोला और अब हमने आराम से messages पढ़ लिए अब अगर आप जाहें तो आप वापस जाकर इस flight mode को disable कर दीजिए और इसे यह देखिए वापस settings पर गए यहाँ click किया और more settings पर गए flight mode को off कर दिया और ok पर click किया अब जिन्होंने आपको message भेजा है उन्हें blue tick marks नहीं दिखेंगे उन्हें पता नहीं चलेगा कि आपने उनके messages पढ़ लिये हैं हाँ यहाँ पर मैंने Samsung S3 का इस्तमाल किया है जो कि एक Android phone है आप अपने phone पर settings के हिसाब से अपने flight mode को activate कर सकते हैं आप आपने सीख लिया है कि WhatsApp में नीले check marks का मतलब क्या है और उन्हें कैसे छुपाते हैं वीडियो पसंद आया तो YouTube में like का बटन जरूर दबाईए और share करना मत भूले आप हमारे YouTube चैनल को subscribe करके नए वीडियो की जानकारी लगातार प्राप्ट कर सकते हैं क्या कैसे देखते रहे और सीखते रहे धन्यवाद प्राप्ट कर सकते हैं